शिमुगा से भदरावती जाने वाली मुस्लिम खातून पर के साटीसी कंडेक्टर की बत्तमीजी के बाद हुए हंगामे का वीडियो वैरल होने के बाद लगातार इस पर मुखतलिफ राय आ रही है लोगों का मुतालबा है कि कंडेक्टर पर कारवाई की जाए इस पर कई लोगों के बायानात आ चुके हैं इस पर के साटीसी ने कारवाई करते हुए कंडेक्टर नाग भूशन को सस्पेंट कर दिया है एक बड़ी खबर है कि कंडेक्टर को कल सस्पेंट कर दिया गया है आख कुछ भी हुआ है बहुत खराब हुआ है बहुत बुरा हुआ है एक मुस्लिम महिला के साथ जो बदसुल की हुई है ये बरदाश्ट के खाबिल नाकाबिल बरदाश्ट है यह हम इस चीज को बिलकुल बरदाश्ट नहीं करेंगे क्योंकि उसकी क्या ये थी उसकी गलती क्या उस खातून की के पास कंड़क्टर को जाने की जरूरत भी नहीं थी चब उसको ठीकट देना था झूज नंकुछ जिसतारा से ठीकट दिया Уसको भी टीकट देता है अपनी च्गाराइऑ थाई यह इसको there जाके उसे चेड़नी की ज़रूरत ही नहीं थी और जाके उसने इंसिस्ट किया है उसे पैसा दो आपके पास क्या रिपोर्ट आई ही मुझे यह यह नहीं मलूम है मैं उन लोगों से बात कर चुका हूँ पहले तो उसने पैसा डिमांड किया दो औरतें बैटी थी आएगी शीट पे दोनों भी बुरुखे में थी तो एक को उसने टिकट दे दिया इस औरत को उसने टिकट नहीं दिया तो इसके पास जा कि खामखा इसको छेड़ा इसने और कहा कि पैसा दो उसने का कि दूसरी आउरतें भी इसमें ट्रावल कर रहे हैं, मैं भी ट्रावल कर रहे हूं, आउरतों के लिए तो फिरी है, सरकार ने फिरी किया है, तो उसने काया कि तुम्हें पाकिस्तान जाओ, वहां फिरी मिलेगा, तुम्हें यहां नहीं, और यह हरकत जो है ना बात की अजाज़त देता है, हम Constitution में मताबख चल रहे हैं, Hi में हर बात की अजाज़त independent, तर रहे है हम क्यों कोई भी दूसरे को कहने का है कहां कहां से मिलता क्यों कोई भी नहीं? और यह सर्कारी एक करब्चारी था, करमचारी को कहां से इतना ये मिल गया, कि वो एक मुस्टिम महिला को कह दे कि पाकिस्तान चले जाए, क्यों जाएंगे, लेकिन अफसूस की बात है, अभी तक एफायर तक नहीं वाज़ा, देखें, जिस दिन मुझे ये मेरे पास आया, उसी दिन रात को मैंने वजीर तक ये बात पहुंचा दी मैंने, और दूसरे दिन कल कारवाई हुई इसकी, अभी मेरे पास उनके सेकरेटरी का फोन भी आया था, और वो मुझे मिले भी थे, और मिलके उन्होंने कहा, कि अश्रफ, देखो, हमने उसे सस्पेंट कर दिया है, मुख्यमंतरी जी ने कहा था, फौरऑन उसे सस्पेंट करो, आपकी वीडियो आने के बाद जो है न, आपके मेसेच के बाद, जो है न, उसे हमने सस्पेंट कर दिया, मुझे वे सस्पेंट मेरा डिमाड ने था, में वे खाली, ये निह हुआ पुझे, मैं उससे खुश नहीं हूँ, मैं पहले ही कही दिय था मैं सुस्पेंशन की दिमाड नहीं कर रहा हूं उसे नौकरी से निकालने की दिमाड मैं नहीं कर रहा हूं मैं तो सिफ यह दिमाड कर रहा हूं कि उसे कुंड़ा एक्ट में अंदर किया जाए क्योंकि अब उस पर मुझे वो एक साहब मुझे कहने लगे कि देखें साहब ऐसा है गुंड़ा आक्ट के लिए कुछ खानून है वो खानून के तहट हमें करना पड़ता है और मुझे समझाने लगे मैंने कहा मुझे यह मत समझाईएगा खानून है मैं जानता हूँ गुंड़ा आक्ट में डालने के लिए पहले उसके उपर क्रिमिल केसस होना डखाईटी के केसस होना मुझे के केसस होना आईसे लोगों को हम जो है न कर सकते हैं गुंड़ा एक्ट में डाल सकते हैं एक मामुली कंडुक्टर की गुंड़ा एक नहीं डाल सकते तो तब मैंने उनको जवाब में कहा आप ये मत समझाई़े मुझे है आप एक्ट को पढ़िए गाँ इसने दो कम्मूनिटीज में हेट्रेट create करने की कोशिश की है यह hatred का मामिला है दो community को लड़ाने का मामिला है एक आउरत के साथ बत्तमीजी का मामिला है यहां section 376 लागो होता है IPC के section 376 जो sexual harassment है वो लागो होता है तो hatred करने वाले जब आउसका घर demolish हो जाता है वहाँ UP, Bihar, Rajasthan, सब जगह जगह जो है डमालिशन चुरू हो जाता है हेटरट करने वाले के एक दूसरे को लड़ाने वाले के घरों को जो है डमालिश कर देते हैं यह तो सिफ मैं ते मेरी मांग तो सिफ आपको से कुंड़े आक में दालनी की है जब दोनों कम्यूटी में हेटरट शुरू किया उस नहीं है करने की कोशिच की, लड़ानी की कोशिच की तो वह जो वार अगेस दी स्थेट तो आपको क्यों नहीं है, आप अपने वकीलों से बात करो, उनसे राय मशुरा करो, आपके एजी को बुलाओ, एजी से बात करो, बात करो इसको, तो अभी भी आपका ही मुतालबा है, मेरा मुतालबा यही है, जब तक उसको उर्एस्त, नहीं सिर्फ एर्स्त नहीं है मैरा डिमंड आरस्त नहीं है, rivals Alex. और sexual harassment का केस उस्पे लगे. अब मैं ये कोशुष कर रहा हूं। मैं आपके माध्यम से यह भी कहना चाहता हूं कि मैं ये कोशुष कर रहा हूं कि उस family को रहा हूं। अब सब के सामने पेश करूंगा उनको में, जो हकीकत है वो बयान करेंगे, उसके पर इनको एक्षिन लेना पड़ेगा, अब तक F.I.R. सो मोटो F.I.R. करना चाहिए था, तो पॉलिस की नाकामी है उसमें, पॉलिस की नाकामी नहीं, पॉलिस को आपने डिरेक्शन क्यों नह पॉलिस कोड़ा आ पॉलिस की नहीं लसकता है जो है कि यूने उसका यह मतलब है कि पॉलिस की नाकामी इसमें जाहिर हो रही है और पॉलिस ने एक्शन नहीं लिया फौरी तो पर पॉलिस को यह फायर तो करना चाहिए था एरस करना उसे इंक्वाइरी करना यह बात की बात है पहले फायर करें तब इंक्वाइरी कर सकते हैं इंक्वाइरी में कौन क्या है यह दिखा सकते थे आप रिपोर्ट अपने हो मिनिस्टर को की, अपने होम सेक्रेट्री को की, अपने ISP को की, किसी को भी दे सकते था लोकल पोलीश. आपने ऐसा नहीं किया. ऐसा नहीं करने का मतलब यह हुआ, के पोलीश भी जो है ना, उनीं का साथ दे रही है. अरे ये हिम्मत कैसे हुई ये कंड़क्टर की कहने की तुम पाकिस्तान जाओ क्यों कैसा क्यों कहेगा भई वो हमसे हमने आपको कहा था तुम पाकिस्तान जाओ किसी आउट देश में जाओ जाके वहां बसो हमने तो कहा नहीं हमने आज चक किसी से से भी हमें ताकीत है कि सबर करो हम सबर कर रहे हैं सबर का मतलब यह नहीं बिलकुल हर्गिज हर्गिज यह नहीं है कि हम कमजोर हैं ऐसी बात नहीं है हम सबर कर रहे हैं उसी जगह हमें इस बात की भी तल्खीन दी जाती है मजभब में और खुरान शरीप में इस बात का इसार भी है कहा गया है कि जुम मत सहूँ जुम सहना जुम करना दोनों गुना हैं यह हमारे उपर जुम है कैसे सहले हम इस बात की अजादत मुझे मेरा मजभ भी देता है मैं कैसे समझ जो हम कैसे यह मान लें इस चीज़ को यह तो हमारे उपर जुम है खामखा का सबसे ज्यादा अगर इस देश के लिए खुर्बानी दी यह तो मुसल्मानों ने आंक्रे आप जानते हैं सबसे ज्यादा खुर्बानिया मुसल्मानों ने दी है ये इंडिया गेट में पत्थर नस्ब है वो पत्थर पे जाके आपको गिन लीजिएगा अभी गिनवाए थे हम लोगों ने 93,370 नाम है उसमें कि ते 93,370 नाम दरचे पत्थर में कुनन्दा हैं उसको मिटाने का किसी कोई भी मिटा नहीं सकता उसको पत्थर की लकीर बोलते हैं ना पत्थर की लकीर हैं वो उसमें 61,300 मुसल्मान शहीद हैं 61,300 मुसल्मान उन उन शोहदा में शामिल हैं 93,000 में तो योगदान किसका जियाद आ रहा है आपका या हमारा दूसरे नंबर पे हमारे सरदार भाई आते है फिर भी कहते हैं कि यह वतन हमारा नहीं क्यों किसके बापकी जागिर है यह हिंदुस्तान है हमारा हिंदुस्तान है हम से हिंदुस्तान है हम के बाने हे बीम हे से हिंदू मुयून से मुसल्मान जब हम ये को ये तब हिंदूस्तान बना रही है क्या दलितों को जब गाली देने के बाद जिस तरह से कानून है क्या मुसल्मानों को गाली देने वालों के लिए खिलाब भी जो है इस तरह कानून लाना चाहिए बिल्कुल मैं इसकी डिमाइन करता हूँ इसकी डिमाइन करता हूँ तूंकि हम अखलियत में हैं दलित भाई भी अखलियत में है ऐसा खानून बनने चाहिए क्योंकि हर कोई उटकर यह कहे दे कि हमें पाकिस्टान चले जाओ हर ये कुछ छूट है कहने की उसे कोई सजा नहीं मिलनी चाहिए क्या खामखा कोई भी कहता तो हम मान ले हमरी बेज़दी करे तो हम मान ले उसका हम जवाब देते हैं तो हम मुझरिम है मुझरिमों के कठेरे में ले जाके खड़ा कर देते हैं हमारे ले खानून क्यों नहीं बनना हमारे ले खानून बनना चाहिए किसी भी फर्द को दूसरे फर्द पर इस तरह के अलवाज अदा करने का हक होना नहीं चाहिए आई निस बार की इजासत नहीं देता अच्छा इससे पहले भी जो है एक कंडिक्टर का चाहता हूँ आपसे अगर उस गलती की उसे अगर उस महिला को उस टेम पे उसके खिलाफ कारवाई की होती तो आज इसकी यह हिम्मत नहीं होती थी कारण वो है आज यह हो गया इससे बड़ा और हो देते हैं उसके खिलाफ कारवाई हो जाती तो दूसरों को करने की मुख्म यह ही नहीं होता थी हिम्मत ही नहीं होती थी आज उनकी हिम्मत बंद गई है और आज यह आया है सवाल यही है कि तुम कैसे कहोगे के भी हम पाकिस्तान को चले जाएं क्यों चले जाएं हम यह बताईए